नमश्कार भारती के पासे स्वागत आप सभी का इन 27 न्यूज में आज हैदराबाद और चैन्नाई दौरे पर पीम मोदी सिकंदराबाद में वंदे भारत एक्सप्रेस में को हरी जंडी दिखाकर करेंगे रवाना बजादे प्रधान मंतरी नरेंद मोदी आज हैदराबाद और चैन्नाई दौरे पर रहेंगे तेलंगाना के सिकंदराबाद में पीम वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी जंडी दिखाकर रवाना करेंगे वही चैन्नाई में अंतरास्टी हवाई अद्ने के नए टर्मिनल के फेज वन का उद्गाटन करेंगे तेलंगाना में सिकंदराबाद तिरुपती वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी जंडी दिखाने के अलावा तेलंगाना में 11,300 करोड रुपे से अधिक की परियोजनाओ का उद्गाटन और सिलान्यास भी करेंगे अधिकारिक सूत्रों ने बताया कि हदराबाद की दौरे की दौरान मोदी यहां परेड ग्राउंड में एक जंसवा में भी हिस्सा लेंगे वे हदराबाद की करीब अखिल भारतिया आयूर विज्ञान संस्थान बीबी नगर और पांच रास्टी राजमार्क परियोजनाओं की आधार शीला रखेंगे वे सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन के पूर्ण विकास की आधार शीला भी रखेंगे और रेलवे से संबंदित अन्य विकास परियोजनाओं को रास्टे को समर्पित करेंगे परेड्राउन में सारवजनिक कारेकरम में प्रधान मंतरी एमस बीबी नगर हैदराबाद की आधार शीला रखेंगे एक आधिकारिक विग्यापित से पहले कहा गया था कि एदेश भर में स्वास्त के बुनियादी धांचे को मजबूत करने के प्रधान मंतरी के दरस्टी को उनका प्रमान है वही मोदी 7,850 करूर रुपे से अधिक की रास्टी राजमार्ग परियोजना की अधार शीला भी रखेंगे ये सड़क परियोजना, तिलंगाना और आंधर प्रतेस दोनों के दीच सड़क संपर को मजबूत करेगी और छेतर के सामाजिक आर्थिक विकास में सहायता करेगी मोदी का उसी दिन हैदराबाद दौरे के बार तमिलनाडू के लिए रवाना होने का कारेकरम है रेलवे के एक प्रेस विग्यपती में ब्रस्पतिवार को कहा गया कि यातरा के दोरान मोदी हदराबाद सिकंदराबाद छेतर के उपनगरिये खंड में 13 नई मुल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट सर्विस पतारित सिवाओ को हरी जंटी दिखाएंगे जो यात्रियों को तेज सुवीदा जनक और आरामदायक यात्रा विकल प्रदान करेगी वैसे कंदराबाद महबूब नगर परियोजनाओं के दोहरी करन और विद्दूती करन को भी रास्टिय को समर्पित करेंगे पिचासी क्लो मीटर से आधिक की दूरी तक फैली यह परियोजना लगबग 1410 करोड रुपे की लागत से पूरी की गई है यह परियोजना बता दे मिरबार्द कनेक्टिविटी प्रदान करेगी और ट्रेनों की ओसत गती बढ़ाने में सहयता करेगी और इसी वक्त की दूसरी बड़ी खबर अभी हम आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस नेता राहूल गांदी की लोकसबा सदस्यता जाने के बाद उन्हें अपना बारा रतुगला लेन वाला बंगला भी खाली करना होगा इसके लिए उन्हें 24 अप्रेल तक का समय दिया गया है सुत्रों के इसार राहूल गांदी ने बारा तुगलक लेन वाले घर पर अपना सारा सामान पैक कर लिया है लेकिन अभी वह कहीं शिफ्ट नहीं हुए हैं उन्हें उमीद है कि कोट उनके पक्स में फैसला सुनाएगी हलाकि अगर फैसला उनके पक्षिया गीत घर बता दे 13 अप्रेल से 23 अप्रेल के बीच में कभी भी घर खाली कर सकते हैं इसके लिए उन्हें केवल 2-3 घंटे का समय लगेगा राहूल गांदी कहा शिफ्ट होंगे यह तो अभी तैय नहीं हुआ है लेकिन 10 जनपत सोनिया गांदी के आवास समेत कैसी वेनुगोपाल प्रमोत ति वारी शक्ति सिंग के आवासों में से किसी एक बंगले में वेशिफ्ट हो सकते हैं सूत्र 10 जनपत की संभावना ज्यादा जता रहें इसके पीछे कारण यह है कि वह बंगला काफी बड़ा है और उनकी मा का भी है यहां से वह अपने कामों को बड़ी ही आसानी से संचालित कर सकते हैं अभी के लिए इतना ही देखते रहें एन 27 न्यूज आप देख रहे हैं एन 27 न्यूज पकड़ हर खाबर पर